हलो एवरीवन तो कैसे हो आप लोग होप यू गाइज आ डूइंग ग्रेट एंड वेलकम बैक तो अनेदर वीडियो तो आज इस वीडियो में हम लोग ने क्लान और क्या है वे टॉप थ्री रैंकिंग क्लान के साथ जो कि है टीम एकस्टी एंड गाइज वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना बिकॉज इतने ओपी मुएंट्स हुए ना बस आप लोग वीडियो देखना और तैंक यू सो मजर आप लोगों ने 8.97 के सब्सक्रवा द बना के दिया तो थैंक यू सो मच उसको और उसका गाइस कोई चैनल तो नहीं लेकिन उसके भाई का चैनल है तो मैं उसकी भाई के चैनल के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रू से लाएकि चेक आउट कर रहे हैं और सब्सक्राइब करने रहा एंड गाइस नाओ ले तो यहां पर हमारे जीतने के चांसे थोड़े से कम थे बट एजड के दोनों बंदे केसु के अपना बेस्ट दे रहे थे तो यहां पर सीन क्या था एक बंदा सबसे नीचे गया तशाय तो बस एजड अलों को जितना हो से कि उतना ऊपर सर्वाइफ करना था और यहां पर जैसे ही फायर जड जम करता है उससे नीचे वाला टाइल का अंदाजा नहीं आता एंड वो हो जाता है सीधा इलिमिनेट अब सब कुछ के के उपर था अब एकदम बीजे माई की तरह वन भी पूर वाली सिचुएशन थी एंड के भी एजी लिए खेल रहा होत और अब यहां पर बचता है एकस्टी के दो बंदे यहां पर केशु के ट्रिक ट्राय करता है बट एकस्टी के दो बंदे थे याद इसलिए कुछ फैदा नहीं होता है और यह पॉइंट हो जाता है एकस्टी क्लैंग का इसलिए यह प्रिव्यू मैं ने रेज के स्ट्रिम से लिया है यहां पर लीड में एकस्टी का बंदा होता है और उसके पीछ पंकज लेकिन उसके साथ हो जाता है स्खैम तो अब जुडों के पीछे था पोकेडेक्स अब अगर जुडों कोई गलती करता तो ही यह पॉइंट हमें मिल सकता था लेकिन यहां पर फॉइंट से डाइफ करके बूस्ट लेता है और यह वाला पॉइंट हमें मिल जाता है तो गाइस थर्ड रान में मैप आता है स्पेस रेस एंड देखा जै तो सोल का परफेक्ट स्पाउन था एंड इसी का वो फायदा उठाता है यहां पर एकदम सईसे टिप्स और ट्रिक्स यूज़ करके लीड ले लेता है और अब उसे बस हगना नहीं था और लीड बना रखनाता है वैसे ही वो करता है यहां पर भी वह सई से ट्रिक यूज़ करके बूश्ट ले लेता है एंड अब हमें उसके वीचे स्टी का बंदा दिख रहा था कि यहां पर जो बूस्ट वाली ट्रिक होती है वो जो मिडल से जाने वाली वो सोल से नहीं होती पर पता नहीं कैसे लेकिन सोल यह वाला क्राउन ले लेता है मुझे एक सेगंड के लिए लगा था कि यह क्राउन तो हाट से आए बर चला कोई न मैप वापिस आता है अपना हनी ड्रॉप इस बार गैस गेम ना बराबर वालों की थी लाइक क्यूंकि लास्ट टैम एजट के दो ही बंदे थे इस बार चार बंदे एंड एकस्टी के पी चार तो बराबर वाली गेम थी अब बस हमें हजिना नहीं था कि अब कि अब कि अब कि वैसे पोकेटेक सबसे उपर था लेकिन देखो इसके जाथ क्या स्काइम हो जाता है जो सबसे उपर था वह चलाता सबसे नीचे अच्छा वह नीचे टाइल की नई तो वह एलिमनेट हो जाता था जो जहां से हमें पता चलता कि यह इजी विन है एजड़ वालों की विकाज वह सेड दोनों एजड़ के बन देतें एंड यह एजड़ एक्सटी के और इनके पास टाइल्स कम दी तो यह वाला पॉइंट भी एजड़ को मिल जाता है ओके गैस तो फिफ्ट तर्न में मैप आता है आईसी हाइट्स एंड यहाँ पर सोल ट्रिक यूज़ करके लीड ले लेता है उसके पीछे एक्सटी फोर विक होता है लेकिन उससे यह जंप नहीं होती एंड सोल बाई कल तो खतरना के केल रहाता एक भी बिना कोई गलती किये इज़ी टिफ्ट संट्रिक्स करके यह वाला क्राण भी ले देता है यार सोल के लिए एक लाइक तो बनता है तो तो गैस सिक्स रांड में मैप आता है हम सबका फेवरिट सूपर स्लाइड एंड यहाँ पर पंकच को स्टार्टिंग में अलगी लेवल का बूस्ट मिलता है उसी के पीचे होता है सोल एंड गाइस बाइदाए पंकच एजड का न्यू मेंबर है और वह स्क्रीम्स विनर था इसलिए हमने उसे मौका दिया वार खेलने का एंड सीरसल यार उसने मौके पे चौक हमारा बहुत भी तरह के से वह ट्रिक कर रहा होता है एंड उसी के पीच अच्छा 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 था लेकिन स्पैक साटिक में बॉड़ी हो जाता है अब रेज आपर लीड ले लेता है उसके पीचे जोग था और फॉर भीक था जैसे ही जोग यहां से जम करता है उसका हो जाता है बॉड़ी अब यह करना तो इजी एक्स्टी वालो का था वैसे फॉर वीक को आगे चलके बॉड़ बॉल पढ़ती है लेकिन रेज बच जाता है अगर उसको भी बॉल पढ़ती है तो शायद यह पॉइंट हमें मिल सकता सब्सक्राइब यहां पर लास और मैं मैप आता है लेजर ट्रेजर एंड यहां पर दोनों टीम्स के चाचार बंदे थे वैसे यह वाले मैप में ज्यादातर लोग बॉड़ी करने का ट्राय करते हैं बट यहां पर फिलाल बंदे नहीं कर रहे थे बॉड़ी बिकॉस बहुत पर बॉड़ी करने के चक्कर में खुद ही इल्मिनेट हो जाता है यह वाला राउंड अल्मोस्ट तीन मिनिट का था तो मैंने बग बीच वाला पार्ट थोड़ा फास्ट फॉर्वर्वर्ट कर दिया तो बस आप लोग एंज्वाइब लोग इंज्वाइब लोग इंज्व 是 पॉर्वर्वर्व कर एंज्वाइब लोगा राउंडर फलू झाया तो मैं सो और कोड़ीश नयुद extremes कि अरेयो मיך अजय को कि अबू़ीश कि अरल कि अबू़ीश थेक हैं कि अरेयो मिस थाइवार पाणIl कि अरnew तेरी अर। कि अर्फ दोड़ीशो कि अरे उन्या सब्सेशं कि अरेदिए बलूब हो तो यहां पर लाश बंदा एकस्टी का पुपू जीता एंड वो भी हो जाता है एलिमिनेट एंड फाइनली यह लाश वाला पॉइंट में मिलता है एजड वा लोगो एंड गाइज अब स्कोर था 6-2 एंड एजड वाले एकस्टी से 4 पॉइंट से जीत जाते है इसे के साथ हम लोगों की पोजिशन हो जाते टॉप 3 इन रैंकिंग क्लैन वास अब बात करते हैं विंजो के बार में और मैं पहले ही बता रहा हूं कि विंजो ने मुझे कोई स्पॉंसर वगेरा नहीं किया है अब तुम लोग बोले कि आप लोगों को पता है कि विंजो पर अलग अलग गेम्स खेल के कमा सकते हैं बट रिसेंट्ली विंजो वालों ने अपना प्यारा स्टंबल गाइस गेम सब्सक्राइब करें अगर अगर आप लोग मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे तो आप लोग 50 रुपीज का बोनस भी जीत सकते हो जरू से डाउनलोड करो एंड जीतो अगर आप लोग एजड जॉइन करना चाहते तो डिस्क्रिप्शन में एजड सरवर की लिंक दिए फटा देंगे और हाँ चैनल पर नियुक्त सब्सक्राइब करना है नेक्स्ट वीडियो से पहले 8.99 के करने तो फ्लीज सब्सक्राइब करना तो यह मैं मिल तो आपसे अगले वीडियो में तिल दन टेक क्यार बाबाए एंड सायोनारा